News room live sponsored by Chandragupta Academy, top floor, Rama Govind Palace, Rewa.
नमस्कार, VINDHYA TIMES में आपका स्वागत है। विंध्य की चार बड़ी खबरों के साथ हाजिर हुए हैं। पहली बड़ी खबर की बात करते हैं जो कि रीवा जिले से है। रीवा में 20 जुलाई को आए नगर निगम चुनाव के नतीजों के बाद भाजपा को एक बड़ा झटका लगा। 24 साल बाद रीवा में शहर सरकार कांग्रेस के बनी और महापौर बने अजय मिश्रा बाबा। इस रिजल्ट के बाद, इस परिणाम के बाद रीवा के भाजपा नेतृत्व पर कई सवाल खड़े हुए और जमकर किरकिरी हुई पूरे प्रदेश भर में। लेकिन एक और चांस था कि जिस तरीके से 18 सीटें भाजपा के खाते में गईं, 16 पार्षद कांग्रेस के बने और 11 निर्दलीय। इन निर्दलियों को मनाने के लिए अब कांग्रेस और बीजेपी पीछे लग गई थी। बड़ी खबर ये है कि सदन में जनहित के मुद्दे और एजेंडों को पूरा करने के लिए बीजेपी और कांग्रेस बीजेपी आगे चली गई है कांग्रेस से। आज ही 45 वार्डों वाले रीवा नगर निगम में जो 11 निर्दलीय पार्षद चुने गए थे उनमें से 6 ने भाजपा की सदस्यता ले ली है। पहले ये कयास लगाए जा रहे थे कि निर्दलियों के भरोसे महापौर अजय मिश्रा बाबा कांग्रेस का अध्यक्ष बनकर सदन पर कब्जा जमा लेंगे, लेकिन ये जो मास्टर स्ट्रोक बीजेपी ने खेला है इससे कांग्रेस को झटका लगा है। अटल कुंज भाजपा कार्यालय में पूर्व मंत्री एवं रीवा विधायक राजेंद्र शुक्ला और भाजपा जिलाध्यक्ष अजय सिंह ने छह निर्दलीय पार्षदों को भाजपा की सदस्यता दिला दी है। भाजपा के जिन छह निर्दलीय पार्षदों ने सदस्यता ली है भाजपा की, उनमें वार्ड क्रमांक एक से पार्षद शिवराज रावत, वार्ड क्रमांक पांच से पार्षद संजय सिंह, वार्ड क्रमांक 22 से पार्षद पूजा प्रमोद सिंह, वार्ड क्रमांक 40 से पार्षद नीलू कटारिया और वार्ड क्रमांक तिरालीस से पार्षद शांति उर्फ आशा सहित एक और अन्य निर्दलीय पार्षद शामिल हैं। तो जहां बहुमत के लिए 23 का आंकड़ा चाहिए था, बीजेपी ने चौबीस छू लिया है, यानी जो बहुमत का आंकड़ा है 23 की जगह अब 24 हो गया है। भाजपा के कुल 24 पार्षद हैं रीवा नगर निगम में। तो एक तरफ जहां महापौरी भाजपा ने हारी है, वहीं दूसरी तरफ ये एक बड़ा मास्टर स्ट्रोक रीवा भाजपा के द्वारा। बढ़ते हैं दूसरी खबर की ओर। दूसरी खबर सतना से एक अजीबोगरीब मामला सामने आया है रामपुर ब्लॉक की बिरहा नंबर एक पंचायत से। बिरहा नंबर एक ग्राम पंचायत में पंच पद पर निर्वाचित बताए जा रहे एक बुजुर्ग ने अपने निर्वाचन पर खुद हैरानी जता दी है। उनका कहना है कि उन्होंने किसी तरह का कोई पर्चा नहीं भरा, ना ही कोई दस्तखत किए, फिर भी उनका नाम निर्वाचित पंचों की सूची में कैसे शामिल हो गया वह खुद नहीं जानते हैं।
उन्हें ये खुद समझ नहीं आ रहा। इस मामले में ग्रामीणों का आरोप है कि पंचायत के दो वार्ड 17 और 19 खाली थे, खाली थे, जिनमें चुनाव के बाद नाम दर्ज कर सूची जारी कर दी गई। वार्ड नंबर 17 में बिहारी जायसवाल और वार्ड नंबर 19 में वीरेंद्र प्रताप सिंह को निर्वाचित पंच बता दिया गया है, जबकि इन दो वार्डों के लिए ना तो कोई अभ्यर्थी खड़ा हुआ था, ना मतदान हुआ था और ना ही निर्विरोध निर्वाचन जैसी स्थिति बनी थी। फिर कैसे इन दोनों वार्डों में बिहारी और वीरेंद्र के नाम दर्ज हो गए हैं, ये बड़ा सवाल है। यहाँ सरपंच पद के अभ्यर्थी रहे गुलाब सिंह ने बताया कि मामला संज्ञान में आने के बाद ग्रामीणों ने कलेक्टर को लिखित शिकायत भी की थी, जिसके बाद एक वार्ड दोबारा खाली दिखा दिया गया, लेकिन दूसरे वार्ड में अभी भी पंच का निर्वाचन नहीं हुआ है। ये बड़ी बात है कि अगर कोई फॉर्म नहीं भरा गया, कोई दस्तखत नहीं किए गए, किसी तरह का कोई वहाँ पर चुनाव नहीं हुआ, तो फिर पंच पद के लिए किस कैसे नाम आ गया, क्या लापरवाही हुई और खुद से किस तरीके से नाम दर्ज कराया जा सकता है बिना किसी चुनाव के, बिना किसी दस्तखत या पर्चा भरे। तो ये जांच का विषय है। ग्रामीणों में आक्रोश देखा गया है और ग्रामीणों ने कलेक्टर से इसकी शिकायत भी की है। बढ़ते हैं तीसरी खबर की ओर। शहडोल से तीसरी खबर, कोरोना पॉजिटिव मरीज शहडोल जिले में पाए गए हैं। पांच कोरोना पॉजिटिव मरीज अब तक मिल चुके हैं। जानकारी के मुताबिक ये सभी मरीज ठीक बताए जा रहे हैं और आइसोलेशन में हैं। बाईस जुलाई को 122 सैंपलों की जांच हुई थी, जिनमें दो लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई। दोनों पति पत्नी थे। बताया जा रहा है कि जो पति है वो बिहार वो बाहर से आए थे कहीं से, जिसके बाद उनकी जांच हुई तो रिपोर्ट पॉजिटिव आई। इसके बाद 135 सैंपलों की जांच फिर की गई, जिनमें तीन पॉजिटिव मरीज मिले। तीनों कर्मचारी हैं कंपनी में, बिहार से आए थे ये तीनों, और क्योंकि इन्हें कंपनी में ज्वाइन करना था, उनकी जांच हुई तो जांच में तीनों की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है। फिलहाल इन सभी मरीजों को डॉक्टर्स की निगरानी में रखा गया है और वो सारी चीज़ें की जा रही हैं जिस जिससे कोरोना संक्रमण आगे ना बढ़े। आइसोलेशन में हैं सभी मरीज़ और फिलहाल ठीक बताए जा रहे हैं। बढ़ते हैं चौथी और आखिरी खबर की ओर। त्यौहार नज़दीक हैं, रक्षाबंधन नज़दीक है और इसे देखते हुए रेलवे ने फेस्टिवल स्पेशल ट्रेन चलाने का फैसला किया है। रक्षाबंधन के लिए भोपाल के रानी कमलापति रेलवे स्टेशन से रीवा और अगरतला के लिए 14 स्पेशल ट्रेन चलाई जा रही हैं। रेलवे बोर्ड द्वारा यात्रियों की सुविधा और अतिरिक्त यात्री यातायात क्लियर करने के लिए ये फैसला लिया गया है। तो आपको बता दें कि रानी कमलापति अगरतला साप्ताहिक फेस्टिवल ट्रेन 4 अगस्त से 29 सितंबर तक हर गुरुवार को रानी कमलापति रेलवे स्टेशन से रवाना होगी। इसके बाद रानी कमलापति रीवा सुपरफास्ट स्पेशल 5 अगस्त से उनतीस उन्नीस अगस्त तक तीन ट्रिप में हर शुक्रवार को रानी कमलापति स्टेशन से निकलेगी। इसके बाद Rewa Rani Kamlapati superfast special train 6 अगस्त से 20 अगस्त तक, Rani Kamlapati Rewa superfast special 7 अगस्त और 14 अगस्त को रविवार को रानी कमलापति रेलवे स्टेशन से निकलेगी। इसके बाद रीवा रानी कमलापति सुपरफास्ट स्पेशल 9 अगस्त और 16 अगस्त को रीवा स्टेशन से शाम छः बज के पचास मिनट पर निकलेगी। रानी कमलापति रीवा सुपरफास्ट स्पेशल 10 और 17 अगस्त को रानी कमलापति स्टेशन से रवाना होगी। वहीं रानी कमलापति रीवा सुपरफास्ट स्पेशल 21 अगस्त को रानी कमलापति स्टेशन से सुबह पाँच बज के पैंतालीस मिनट पर निकलेगी। तो रेलवे द्वारा ये बड़ा फैसला लिया गया है। त्यौहार नज़दीक है और त्यौहार में ट्रेनों में भीड़ ना हो और यात्रियों को किसी तरह की परेशानी ना हो, इसको ध्यान में रखते हुए ये फैसला लिया गया है। आज की चार बड़ी खबरें, तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Vindhya Times. बहुत बहुत धन्यवाद।
News room live sponsored by Chandragupta Academy, top floor, Rama Govind Palace, Rewa.